दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने channel Govt Exam Study में। दोस्तों, अब लेखपाल की परीक्षा में ज़्यादा समय नहीं है, उसी समय में हमको पता है कि gramin parivesh के practice set पूरे कंप्लीट हो जाने हैं। दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए हम लोग अब शुरू करते हैं। बस आप हमेशा की तरह कॉपी और पेंसिल लेकर बैठ जाइए और जिस क्वेश्चन के जो आंसर आपको लगते हैं आप उसको लिखते चलिए और साथ ही साथ मैच करते हुए चलिए और कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन, पंचायतों का निर्वाचन कौन कराता है? संघ लोक सेवा आयोग, राज्य विधानमंडल, राज्य निर्वाचन आयोग या फिर भारत का निर्वाचन आयोग। तो आप सभी को पता होगा पंचायतों का निर्वाचन कौन कराता है, ये इसका ऑप्शन होगा सी, राज्य निर्वाचन आयोग जो है वो पंचायतों का निर्वाचन कराता है। दूसरा क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत नगर पालिकाओं में आरक्षण संबंधी प्रावधान किया गया है? ठीक है, आर्टिकल 243 ए, आर्टिकल 243 आई, आर्टिकल 243 बी या फिर आर्टिकल 243 टी। तो इसका उत्तर हो सकता है आपको पता हो, अगर पता है तो बहुत अच्छा है, नहीं पता है तो बता दे रही हूँ। 2 का यहाँ पर डी होगा। आर्टिकल 243 टी के तहत नगर पालिकाओं में आरक्षण संबंधी प्रावधान है। ठीक है, तीसरा देखते हैं, धूसर क्रांति या ग्रे रिवोल्यूशन किससे संबंधित है? आलू, उर्वरक, कच्चा तेल या फिर बागवानी। ग्रे रिवोल्यूशन आपने अगर पढ़ा होगा तो ये आपका है उर्वरक यानी कि फर्टिलाइजर से है। तो तीसरे का क्या है दोस्तों? बी। सारे रिवोल्यूशन ज़रूर पढ़ के जाइएगा, ग्रीन रिवोल्यूशन, येलो रिवोल्यूशन, आपकी क्या कहते हैं पिंक रिवोल्यूशन, जितनी भी वाइट रिवोल्यूशन सब पढ़ के जाइएगा। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, उज्ज्वला योजना किससे संबंधित है? इसका मुझे नहीं लगता आपको ऑप्शन की ज़रूरत है, सबको पता होगा उज्ज्वला योजना है एलपीजी कनेक्शन से, सिलेंडर के कनेक्शन से संबंधित थी। उज्ज्वला की कई योजनाएं आई हैं, पहले उज्ज्वला आया था, फिर उज्ज्वला 2.0 भी आई है। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन देख लेते हैं, गाय का दुग्ध उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या दिया जाता है? प्रोलैक्टिन, गोनेडोट्रोपिन, सर्विटाल या फिर डाइक्लोफेनिक। तो आपको इसमें से पता होगा क्या उत्तर है इसका। गाय का दुग्ध बढ़ाने के लिए प्रोलैक्टिन दिया जाता है। ठीक है, डाइक्लोफेनिक क्या है दोस्तों? डाइक्लोफेनिक है आपको पता है जो ये क्या कहते हैं गिद्धों के मरने का कारण हुआ है, गिद्धों की सबसे ज़्यादा मृत्यु जो हुई है वो इसी की वजह से हुई, डाइक्लोफेनिक की वजह से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, छठवां क्वेश्चन, कन्या सुमंगला योजना कब शुरू किया गया? 3 जुलाई 2019, 25 अक्टूबर 2019, 10 जनवरी 2020 या फिर 25 दिसंबर 2019। तो क्या उत्तर है इसका? कन्या सुमंगला योजना शुरू हुई थी 25 अक्टूबर 2019 को। 6 का बी है। सातवां देखते हैं, राष्ट्रीय कृषक आयोग किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था? 10वीं पंचवर्षीय योजना, 8वीं पंचवर्षीय योजना, 11वीं पंचवर्षीय योजना या फिर 12वीं पंचवर्षीय योजना। तो सातवें का क्या है? सातवें का आपका बी है।
राष्ट्रीय कृषक आयोग आठवीं पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है, शेर शाह के शासनकाल में सबसे छोटी इकाई गांव की क्या थी? गांव, मौजा, डी या फिर शजरा। तो इसका उत्तर आप लोगों को पता होगा शायद। एट का क्या है? शेर शाह के शासनकाल की सबसे छोटी इकाई क्या थी? मौजा। एट का आपका बी है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन देख लेते हैं, नवा क्वेश्चन, राज्य एवं जिले के जिले के बीच समन्वयक होता है, कौन होता है? राजस्व निरीक्षक, तहसीलदार, उप जिलाधिकारी या फिर जिलाधीश। कौन होता है? राज्य एवं जिले के बीच जिलाधीश समन्वयक होता है, ठीक है। दसवां देख लेते हैं, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी होती है? देखिए ये भी रिपीट क्वेश्चन, इसलिए मैं कह रही हूँ कुछ नहीं करिए, अगर आप प्रैक्टिस सेट भी लगाते रहेंगे ना तो कई क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं। कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी होती है? काली मिट्टी। ऑप्शन देने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा गया था? वहाँ पर आपसे पूछा गया था, जो मैंने प्रैक्टिस सेट में कराया था, कि रेगुर मिट्टी किस खेती के लिए सबसे ज़्यादा अच्छी होती है। तो आपको बताना था रेगुर रेगुर मिट्टी यानी कि काली मिट्टी का ही दूसरा नाम रेगुर मिट्टी होता है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है। ग्यारहवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? मेजा, रिहंद, रामगंगा या फिर माता टीला। सबसे ऊंचा बांध कौन सा है आपका? ग्यारहवां का सी है, रामगंगा। उत्तर प्रदेश का पूछ रहे हैं, उत्तर प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध रामगंगा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बारह क्वेश्चन आपका है, जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनघनत्व वाला उत्तर प्रदेश का जिला है? ललितपुर, गोरखपुर, आजमगढ़, गाजियाबाद। क्या है बताइए? ट्वेल्व का डी है, गाजियाबाद, ठीक है। सबसे ज़्यादा डेंसिटी कहाँ की है? गाजियाबाद की है। तेरह क्वेश्चन है, दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत के अनुसार समाज को माना जाता है देव समाज, ईश्वर की कृति, जीवों का समूह या फिर शक्ति समूह। क्या माना जाता है समाज को? देव समाज। दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत के अनुसार देव समाज माना जाता है। फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं, अनुसंधान प्रारूप में योजना, संरचना एवं युक्ति शामिल है, ये कथन किसका है? एकोक, F N Carlitzer, P V Young, Goodhe एवं हार्ट। चौदह का क्या है? बी है। अनुसंधान प्रारूप में योजना, संरचना एवं युक्ति शामिल है, एफ एन कर्लिजर का यह कथन है। पंद्रह क्वेश्चन देख लेते हैं, असत्य युग्म युग्म का चयन कीजिए। सोलह आना बराबर एक रुपया, बारह पाई बराबर एक आना, बीस क्रॉट बराबर एक पाई, बीस जौ बराबर दो डिसमल। तो पंद्रह का क्या ऑप्शन है? असत्य युग्म कौन सा है इसमें से? डी वाला आपका, बीस जौ बराबर दो डिसमल के नहीं होता है। कितने डिसमल के होता है मुझे बताइएगा आप।
सोलह क्वेश्चन, जब सुई उत्तर दिशा को इंगित करे तो प्रिज्म के अंतर्गत पठन होना कहलाता है। शून्य, पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री या फिर तीस डिग्री। तो क्या होता है, सुई जब उत्तर दिशा को इंगित करती है तो प्रिज्म के अंतर्गत शून्य होता है। सोलह का आपका ए हो जाएगा। सत्रह क्वेश्चन, सीधा या सामान्य वर्नियर का एन भाग बराबर होता है मुख्य पैमाने के एन प्लस वन भाग के, एन माइनस वन भाग के, एन भाग के या फिर एन एन माइनस वन भाग के। तो क्या होगा इसका सत्रह का? सत्रह का होगा आपका बी, एन माइनस वन भाग के, ठीक है, सत्रह का, ठीक है। आगे देखते हैं, उत्तर प्रदेश में कुल ग्राम सभा की संख्या है कितनी है? कुल ग्राम सभा की संख्या कितनी है बताइए। अठारह का मैं सीधे ऑप्शन बता दे रही हूँ, पता नहीं हो सकता एग्जैक्ट आपको ना पता हो डेटा। अठारह का सीधे बता दे रही हूँ आंसर। कुल ग्राम सभा की संख्या है सी, उनसठ हज़ार एक सौ तिरसठ ग्राम सभा है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में। उन्नीस क्वेश्चन, समिति की विशेषता है ऐच्छिक सदस्यता, स्वतः विकास, स्थायी संगठन, अस्थायी संगठन। तो उन्नीस का क्या है? ए, ऐच्छिक सदस्यता। बीस देख लेते हैं, भारत में सामुदायिक विकास योजना किस राष्ट्रीय नेता के जन्म दिवस पर लागू की गई? जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद या फिर महात्मा गांधी। तो सामुदायिक विकास योजना किस राष्ट्रीय नेता के जन्म दिवस पर लागू की गई? महात्मा गांधी के। बीस का क्या है आपका? डी है, महात्मा गांधी के नाम पर ये योजना आपकी स्टार्ट की गई थी, सामुदायिक विकास योजना। इक्कीस क्वेश्चन, राम मनोहर लोहिया ग्राम विकास योजना का मुख्य लक्ष्य है गांव में कुटीर उद्योग की स्थापना, गांवों का सर्वांगीण विकास, कृषि का विकास या फिर सामाजिक विकास। इक्कीस का क्या होगा? राम मनोहर लोहिया, मुझे लगता है आप में से कई लोगों को पता होगा। इसका उत्तर होगा बी, गांवों का सर्वांगीण विकास राम मनोहर लोहिया ग्राम विकास योजना का मुख्य लक्ष्य है। बाईस क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में सामाजिक सर्वेक्षण से संबंधित कौन सी संस्था है? N C A E R, National Sample Survey, Indian Statistic Institute या फिर उपयुक्त सभी। तो क्या है बाईस का? बाईस का है आपका डी, ठीक है, सामाजिक सर्वेक्षण संबंधित ये सभी संस्थाएं हैं, ठीक है, बाईस का डी। तेईस देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा संयुक्त परिवार का दोष है? स्त्रियों की दुर्दशा, जनसंख्या में वृद्धि, ए और बी दोनों या फिर स्त्रियों का सम्मान। तो तेईस का क्या है देखिए, संयुक्त परिवार का जो दोष है वो है आपका सी, स्त्रियों की दुर्दशा और जनसंख्या में वृद्धि संयुक्त परिवार का दोष है। देखिए ये ऑप्शन क्वेश्चन आया लेकिन एग्जाम में नहीं आएगा क्योंकि संयुक्त परिवार का ऐसा दोष नहीं ऐसा यहाँ पे लिखा है, ठीक है। अगला देखते हैं उसके बाद, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में, वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में, वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में या वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो ये क्या है बताइए इसका ऑप्शन। चौबीस का क्या है? ए, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में।
उनहत्तर, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है। चलिए, दो, एक लास्ट क्वेश्चन आपका है और ये आपको बिल्कुल अच्छे से इसका आंसर देना है आपको, बहुत दिमाग लगा के, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं करके आने। बहुत बार मैंने बताया आपको कि आपको इस, ये सब आप रट जानी चाहिए यूनिट। एक दशमलव या डिसमल किसके बराबर होता है बताइए? एक दशमलव या डिसमल किसके बराबर होता है? बीस जव के। अभी ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने किया है यहाँ पे आज, मैंने बताया था आपको बीस जव बराबर किसके बराबर लिखा था वहाँ पे, वहाँ लिखा था दो डिसमल के, जो किसके बराबर होता है? बीस जव आपका एक डिसमल के बराबर होता है। तो एक का फोर होते ही आप आंसर ये वाला मार देंगे। अब देख लेते हैं, एक एयर बराबर सौ वर्ग मीटर है, ठीक है, एक सेंटीमीटर बराबर दो मिलीमीटर है और एक बिस्वांसी बराबर बीस कचवांसी है। ये सब चीज़ें यूनिट देखिए मैंने आपको पीडीएफ के माध्यम से टेलीग्राम पे भी दी हुई है, पढ़ाया भी एक बार है, तो देख लीजिएगा आप वहाँ से। बाकी मुझे पता आपकी तैयारी इतनी अच्छी हुई कि ये सब यूनिट आप बिल्कुल गलत नहीं कर रहे होंगे। धन्यवाद दोस्तों, अगर चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। धन्यवाद।